गुप्त परशाशन गुप्त समराज के विशिन जो विभीन हिस्थितियां थी जैसे समाज, उसकी अर्थवरस्था, उसके दोरान की कला, जिसके कारण गुप्त समराज को गोल्डेन एज या स्वर्ण्यू कहा जाता है, उसको अगले वीडियो में पढ़ेंगे. तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं इस चेप्टर को जो है गुप्त समराज प्राचीन भारत का एक महात्पून चेप्टर हैं. सबसे पहले आते हैं हम लोग थोरा सा पड़िचय देखते हैं कि गुप्त समराज का एक पड़िचय. क्या था गुप्त समराज और किन परिस् समराज का स्थापना पुरे भारत में क्या था दो मौरे समराज थे. लेकिन मौरे वन्स के पतन के बाद बहुत चोटे-चोटे राजबनसों का उदेह हुआ और वो चोटे-चोटे राजबनस, चोटे-चोटे भागों में भी खन्डित हो गये. नतीज़ह ये हुआ कि पूरे भारत में कई छोटे छोटे राजवनसों के दौर में कई विदेशी आक्रमन काड़ी आए और पिछले वीडियो में हम लोगों ने पढ़ा था कि कैसे हिंदी युनानी, सक, कुशान, आदी भारत में आक्रमन करके भारत में समराजय अस्थापित करने का प्रयास करते हैं तो मौर्यवनस से लेकर के गुब्थ वन्स के बीच का वह दोर जिसमें बहुत छोटे छोटे राजवनस आए लेकिन पुना वह इस्थितियां बनी जब भारत में एक विशाल समराज की अस्थापना होती है और वह विशाल समराज की अस्थापना गुप्थ सास को द्वारा किया जाता है तो मौरे वंस के बाद पुना एक विशाल समराजे किस वंस द्वारा अस्थापित किया गया तो वह थे गुप्त और गुप्तो द्वारा यह विशाल समराजे लगभग चौथी सताबदी इस्वी से ले करके छटी सताबदी इस्वी के बीच में यह समराजे विश्तृत रूप में देखने को मिलता है जो लगभग 300 इस्वी के बाद और लगभग सारे 500 इस्वी तक बना रहा तो आज हम लग उसी को प्रमुक रूप से पढ़ेंगे हाला कि कहा जाता है कि जो गुप्त सासक थे वो प्रारभ में जो थे वो कुशानों के सामन्थ हुआ करते थे और बाद में उन्होंने खुद की अपनी सत्ता स्थापित की और सासक बन बैठे इनके जाती के संबन में भी इतिहासकारों में मतभेर है जहां कुछ इतिहासकार का मानना ये है कि ये सुद्र जाती से संबन्धित है तो कहीं कहीं अलग-अलग इतिहासकार इसे वैस से जाती से संबन्धित भी बताते हैं अधिकांस इतिहांस कार वैस सजाती को लेकर के जो है वो सहमत परतीत होते हैं हाला कि अभी भी इस पर इतिहांस में विवाद बना हुआ है तो प्रारंभी की तिहांस या परिचय की बात करें तो गुप जो सासक थें वो लगभग 34 सतावदी से लेकर के 6 सतावदी इसापुर में बिहार और उतर प्रदेश के छेतर में सासन प्रारंभ करते हैं और देखते देखते संपूर्ण भारत के भाग पर एक विसाल समराजी क तो इसी विषाल समराज के दौरान कई सासाका हैं जिनोंने अलग-अलग कारे किये उनसे अलग-अलग प्रशन पूछetzt पूच्छे जाते हैं लेकिन अन सासकों के बारे में आखिर हमें जनकारी कहां से मिलती हैं तो आईए दूसरे पॉइंट कि उराते हैं जो है हमारा सुरो लिट्रेचर कुछ बुक मिले हैं जिनके माध्यम से हमें गुप्त सासकों की जनकारी मिलती हैं जैसे देवी चंदर गुप्तम की कहानी, मुद्रा राक्षस की कहानी, काम सुत्र की कहानी जो वात्सायन द्वारा लिखी गई है इसके अलावा काली दास की रचनाएं और कई ऐ प्रियानवें सम्मंधी कुछ जनकारी मिलती है जिने हम चरम बदरूप में याद कर पाते हैं या पढ़ पाते हैं तो ये इतिहांस के सुरोत में सहितिक सुरोतों को हमेशा महत्तों दिया जाता रहा है क्योंकि इनके माध्यम से कई गुथियों को सुल्जाने में सफलता मि लिखा गया था समुद्र गुप्त के दरवारी कभी थे हडिसेन उन्होंने समुद्र गुप्त की प्रसंसा लिखी है उस प्रसंसा के करम में उन्होंने गुप्तों के संपूर्ण राजाओं के नाम दिये हैं इसके अलावा समुद्र गुप्त ने कौन-कौन से जीत दर्ज की उसका वर्नन किया है इस प्रकार से प्रयाग प्रसस्ती लेख से भी बहुत सारी जनकारी जो है वह गुप्त समराजे के संबन में मिलती है इसके अलावा एरन अभिलेख जो भानु गुप्त का है जिसमें 510 इसवी के आसपास की घटना का वर्नन है जिसमें किसी के सती होने का पहला अभिलेखिये प्रमान मिलता है तो ये कई बार एक्जाम में भी पूछा गया है तो इस प्रकार के अभिलेखों से बहुत सारी जनकाठी घठा की गई इसके अलावा तामरपत्र मुहरों पर लिखे गए लेख आदी से भी गुप्तकाल के जनकारियों को इकठा किया गया है और उसे ग्यात किया गया है जनकारी के अच्छे सुरोत माने जाते हैं क्योंकि मुद्रा के माध्यम से भी किसी समराजी के सम्वन्द में 20 जनकारियां प्राप्त की जा सकती थी या की जाती है जैसे आपने पढ़ा था और मैंने बताया भी था वीडियोज में कि सबसे ज़्यादा स्वर्ण सिक्के जो हैं वो गुप्ट सास को द्वारा चलाए गए थे तो सोने के सिक्कों के माध्यम से भी गुप्ट समराज के संबन में कई जनकारियाई कठा की गई जैसे अगर सोने के सिक्के बहुत मात्रा में चलाए गए तो उनकी आर्थी किस्थी थी कैसी थी इसके अलावा सोने की क्वाइलिटी क्या थी क्या वो कितने कैरेट सोने थे जिनके माध्यम से सिक्कों का निर्मान किया जाता था तो इससे भी पता चल जाता है कि किसी राजय की आर्थी किस्थीति कितनी अच्छी या कितनी खराब हो रही थी जैसे जैसे सोने की quality गिरती जाएगी, शिक्कों की गुनवत्ता गिरती जाएगी उसले पता चलता है कि अर्थ विवस्था में गिरा वटा रही थी तो इस प्रकार से इन सिक्कों के माध्यम से भी आर्थिक जनकारी इकठा की गई इन सिक्कों के माध्यम से कला संबंधी जनकारी भी मिलती है कि किस प्रकार के कला का विकास वहां हो रहा था जैसे एक स्वर्ण सिक्के पर समुद्र गुप्त को बीना बजाते हुए दिखाया गया है ये कई एक्जाम में प्रशन भी पूछा गया है कि किस सासव को बीना बजाते हुए दिखाया गया है तो इससे अस्पष्ठ होता है कि समुद्र गुप्त का बीना में इंट्रेश था और वो बीना के कला से निपुन थें, तो कला के विशे में भी जनकारी जो है इन सिक्कों के माध्यम से मिलती है। इसके अलावा भारतिय सोने के सिक्के, उस गुप्त कालिन सोने के सिक्के यदि विदेशों से प्राप्त होते हैं या भारत के दूर दूर छेत्रों से प्राप्त होते हैं तो उससे आंतरिक एवं बैह ब्यापार का भी पता चलता है, साथी साथ यह भी पता चल जाता है कि प्र कार् νपा जर्ष वर्धन के शमये थे चीनी यातरी, इसने भी कई ऐसी जानकारिया दी है जिसे ना खेवल हर्ष काल की जानकारी, बलकि गुब्द काल की भी जानकारी जो है, वो मिल जाती है तो इस प्रकार से ये कई ऐसे सुरोत है जैसे साहिते, लेक, मुद्रा और यात्रा विवरन जो विवीन विदेशी यात्री थी इन सब के माध्यम से गुप्तकाल की इतिहास की जनकारी मिलती है और उसी के आधार पर इस इतिहास को इस रूप में करंबद किया गया है ताकि ब प्रमुक्षासकों में पहला सासक स्री गुप्त, आपको याद रखना है बहुत शारे एकजाम में पूछा जाएगा कि गुप्त वन्स के संस्थापक कौन थे तो श्री गुप्त थे, श्री गुप्त ने लगभग 240 इस्वी में इस वन्स की अस्थापना की रहा हलाकि इसक उसके संबंध में जानकारी कहां से मिलती है तो वही प्रयाग प्रशस्ति लेख जो हरी सेन द्वारा लिखा गया था उसमें इनका नाम सबसे उपर है जिसे ये पता चलता है कि साइद इस बंस की अस्थापना श्री गुप्त ने की थी लेकिन स्री गुप्त ने बहुत ही अस और कहा जाता है कि 280 में इनके बाद 280 इस्वी से ले करके 319 इस्वी तक जो है वो सासन रहा था घटोतकश गुप्त का और एक लंबा सासन काल दोनों सासको द्वारा चलाया गया लेकिन इस सासन के दोरान कितना विवस्थित रूप में गुप समराज बढ़ा ये बहुत ही कम जनकारी है केबल इनके नाम ही जो है वो प्रयाग प्रसस्ति लेक से मिलते हैं अधिक जनकारी इनके बिशे में नहीं है लेकिन गुप्त सासकों में सबसे पहले महराज की उपाधी धारन अगर किसी ने की थी तो वो घटोतकश गुप्त ने धारन की थी तो इस प्रकार से उमीद करते हैं कि इस पार्ट के आप मैक्सिमम पार्ट को आप समझ गया होंगे अब आते हैं हम लोग चंद्रगुप्त प्रथम की उड़ जो की वास्तों में गुप्त वन्स का अगर वास्तविक संस्थापक किसी को कहा जाता है तो वो चंद्रगुप्त प्रथम को कहा ज तो इस पॉइंट को निश्चित रूप से आप ध्यान रखेंगे कि यदि संस्थापक पूछा जाएगा तो स्री गुप्त होंगे लेकिन अगर वास्तविक संस्थापक पूछा जाएगा तो चंद्र गुप्त पर्थम जिसका सासंकाल 319 इसवी से ले करके 335 इसवी तक था जो घटोतकच गुप्त का पुत्र था 319 इसवी में जब चंद्र गुप्त पर्थम सासक बना तो सासक बनने के उपलक्ष में उसने एक कैलेंडर चलाया जिसे गुप्त संवत के नाम से जाना जाता है तो कई बार ये प्रशन भी पूछा जाता है कि कब चलाया और किस ने चंद्र गुप्त पर्थम ने जो है वह गुप्त संवत चलाया था इसके अलावा मैंने ये भी बताया था कि कुशानों में कनिष्क ने जोै 78 इसवी में सासक बनने के उपलक्ष में उसने भी एक संवत चलाया था जिसे सक संवत कहा गया था तो ये आप जरूर याद रखे इसके अलावा गुप्त सासकों में सबसे पहला सासक चंदगुप पर्थम था जिसने महराजा धीराज की उपाधी धारन की और समराजे का वेश्तार सुरू किया यही कारण है कि इसे वास्तविक संस्थापक भी कहा जाता है और पर्थम सक्तिसाली राजा के रूप में भी देखा जाता है तो गुप्ट सास्कों में सबसे पहला प्रथम सकती साली राजा कौन बना था? तो चंद्गुप प्रथम बना था और इसे ने पहली बार महराजा धीराज की उपाधी विधारन की थी इसने वैवाहिक संबंध द्वारा समराज विस्तार का प्रयास किया था जो कि सबसे पहले आपने पढ़ा होगा विम्बी सार ने इस तरह की प्रमपरा शुरू की थी तो लिछवी की राज कुमारी कुमार देवी से विवाह करके जो है चंद्रगुप्ध पर्थम ने अपने समराज विस्तार को बढ़ा करने का प्रयास किया था इस प्रकार से प्रमुख शासकों में सबसे पहले प्रमुख शासक के रूप में चंद्रगुप्ध पर्थम को जाना जाता है जिनका शासनकाल याद रखेंगे 319 इसवी से ले करके 335 इसवी तक इनका शासनकाल था इसके बाद जो प्रमुख शासक है वो है समुद्रगुप्ध समुद्रगुप्ध से बहुत शारे प्रशन पूछे जाते हैं ये 335 इस्वी में सासन की गदी पर बैठते हैं और 375 इस्वी तक इनका सासनकाल रहता है समुद्र गुप्त से जुर्य हुए कई प्रशन है समुद्र गुप्त इस वंस का सबसे परतापी साशक बना जिसने समराजी विस्तार के सास समराजी को सुद्रिड करने का भी प्रयास किया यही कारण है कि इनके विशाल समराजी के निर्मान के करम में आपको ये याद रखना है कि विंसेट इसमिथ वी ए इसमिथ ने समुद्र गुप्त को भारत का नेपोलियन कह करके संभोधित किया है और कई एक्जाम में इसे पूछा गया है यह नेपोलियन इसलिए कहा गया था क्योंकि समुद्र गुप्त ने कई उत्तर भारत और कई दक्षिन भारत के राजियों को जीत करके अपने गुप्त समराजी का आकार जो है वो बहुत बड़ा कर दिया था आईए इसके सम्बंद में कुछ और जनकारी परते हैं हरी सेन हरी सेन कौन थें तो समुद्र गुप्त के दरवारी कभी थे हरी सेन ने समुद्र गुप्त की परसंसा में एक अभिलेक लिखा जिसे प्रयाग परसंस्ती लेक के रूप से जाना जाता है यह पहले कौसांबी में था जिसे अकवर ने इलाहबाद अर्थात प्रयाग में अस्थापित कराया और जिसे अब बर्तमान में प्रयाग प्रशस्ती लेख के रूप में ही जाना जाता है तो इस प्रयाग प्रशस्ती अभिलेख की रचना किस ने की थी तो हरी सिन किस सासक के समय हुई थी रचना तो समुद्र गुप्त इसी अभिलेक में समुद्र गुप्त के जितने भी वीज़ें हैं, जितनी भी जीत हुई थी उनकी उसके संबंध में चर्चा मिलती है इस अभिलेक जे प्रमुख चर्चा में है कि आर्यावर्थ अर्थात उत्तर भारत के उसने नौ राजाओं को पराजित किया था जबकि दक्षिनावर दक्षिन भारत के बारह राजाओं को जो है वह समुद्र गुप्त ने पराजित किया था उतर भारत के नौ और दक्षिन भारत के बारा राजाओं को पराजित करने वाला सासक था समुद्र गुप्त इसकी जनकारी मिलती है प्रियाग प्रशस्ती लेख से। और किसने इसे प्रियाग में अस्थापित करवाया तो अकवर ने बाद में मुगल काल में भी इसमें कई खुदाईयां हुई और उस पर कुछ अन्य चीजें भी लिखी गई और लिखने के बाद इस अभिलेख से जहांगीर और बिडवल के संबन्ध में भी जनकारी प्राप प्रेमी भी था समुद्र गुप्त को कवी राज की संग्या भी दी गई है तो ये भी कई एकजाम में पूछा जाता है कि किस गुप्त सासक को कवी राज के नाम से भी जाना जाता था तो समुद्र गुप्त को कवी राज के नाम से भी जाना जाता था इसके अलावा समुद पून सासक, चंद्रगुप्त प्रथम और समुद्रगुप्त. समुद्रगुप्त के सम्मंद में मुख्य रूप से आप ये प्रयाग प्रसस्ती लेख और इससे जूरे हुए बिभीन जानकारी निश्चित रूप से ध्यान में रखेंगे क्योंकि यहां से प्रशन पूछे जाते हैं. अब समुद्रगुप्त के मिर्ट्यों के बाद उसका पुत्र चंद्रगुप्त दूतिये सासक बनता है और यह 375 से ले करके 415 इस्वी तक सासन करता है. चंद्रगुप्त दूतिये भी एक बहुत ही महतोकांची और महत्पून सासक के रूप में जाना जाता है. चंद्रगुप्त दूतिये ने सासन में आने के बाद सकों को पराजित किया. और सक कौन थे? अपने पढ़े थे कि मौर्यों के बाद जो विदेशी आक्रमनकारी थे उसमें से मद्धेशिया से आने वाली एक जनजाती समूह था सक. तो सकों का समराज इतना बढ़ चुका था कि वो गुप्तों के लिए एक हमेशा चैलेंजिंग था. नतीजा ये हुआ कि सकों को पराजित किया. पराजित करने के बाद चंद्रगुप्त दूतिये ने विक्रमा दित्ये की उपाधि धारन की. तो किस चंद्रगुप्त को विक्रमा दित्ये के नाम से जाना जाता ह ये भी कई बार प्रश्ण में बनता है तो आप इसे याद रखेंगे कि चंद्रगुप्त पर्थम को नहीं बलके चंद्रगुप्त दूतिये को चंद्रगुप्त विक्रमा दित्य भी कहा जाता है और चंद्रगुप्त विक्रमा दित्य ने जब सको को पराजित किया तो इस उपलक्ष में उसने चांदी के सिक्के भी चलवाये थे तो यहां से भी कई प्रश्न पूछे जाते हैं कि किस गुप्त सासक ने चांदी के सिक्के चलवाये थे हाला कि आपको मैंने पहले भी बताया है कि गुप्त सासको द्वारा भारत में सरवाधिक स्वर्ण सिक्के जो है वो चलाए गये थे तो ये एक महत्पून बिंदु है जिसे आपको याद रखना है अब चंद्रगुप्त दूतिये के दरबार में नौरतन रहते थे ये भी कई एक्जाम में पूछे गए हैं कि चंद्रगुप्त दूतिये के दरबार में नौरतन रहा करते थे नौरतन से तातपर हैं कि ऐसे लोग जिनके पास विशिष्ट कलाएं थी जिसमें धनवंतरी जो थे वो बहुत फेमस थे और कई ऐसे वेक्ति थे जो अलग अलग गुनों से निपून थे उन्हीं वेक्तियों का एक शमूह था जिसे नौरतन के रूप में जाना जाता था और कहा जाता है कि चंद्गुब दूतिये के समय दो राजधानी के रूप में विख्सित हो चुके थे एक पाटली पूतर और दूसरा उज्जेन तो इस्पेसली उज्जेन छेतर के दरवार में जो है नौरतनों का एक समावेस देखने को मिलता है चंद्गुब दूतिये से पुछे जाने वाले अन्य प्रश्नों में फाहियान एक महत्पून प्रश्न मनता है फाहियान जो एक चीनी बौध यात्री था वह चंद्गुब दूतिये के समय ही भारत आया था और इससे कई जनकारी जो है उनके प्राप्त होती है फोकी की यह एक पाहियान की रचना है जिसमें उसने अपने पूरे यात्रा के दौरान उसने क्या प्राप्त किया, क्या देखा, क्या सीखा उसकी जनकारी उसने उपलब्ध कराई है इसके अलावा महरावली का लौह अस्तम जो की बहुत ही परशिद है यह ऐसा लौह अस्तम है जिस पर अभी तक जंग नहीं लगा है तो इसके कारणी से बहुत सारे प्रश्ण बनाये जाते हैं मेहरली का लोह अस्तम का निर्मान जो है, वो किसके समय कराए गया था, तो चंद्रगुप्त दूतिये के समय कराए गया था, वर्तमान में यह कौतल अल। इसलाम मस्जिद जो दिल्ली में स्थित है, वहां पर, जो है, यह मौजूद है. तो चंद्रगुप्ट दूतिये से कई प्रशन पूछे जा सकते हैं इसके अलावा काली दास किसके दर्वार में रहते थे तो वो भी चंद्रगुप्ट दूतिये के दर्वार में रहते थे ये भी प्रशन जो है यहां से पूछा जा सकता है तो चंद्रगुप्ट दूतिये से मुखेता, सको से संबंधित, चांदी के सिक्के से संबंधित, फाहियान से संबंधित, काली दास से संबंधित, और नौरतन से संबंधित, और महराली के लोह एस्तम से संबंधित प्रशन बन सकते हैं, तो इन्हीं आप जरूर ध्यान में र करके 455 इसवी तक जो है कुमार गुप्त ने शाषन किया खुए सबसे महात्पून है नालनदा विश्वी द्यालईगा निर्मान संभवत कुमार गुप्त के शाषनकाल के दौरां ही हुआ था जो कि कई PCS एक्जाम में भी प्रशन के रूप में पूछा गया है कि नालनदा क विश्वी द्याले का निर्मान किस गुप्ट सासन के काल में हुआ था हाला कि जो गुप्ट सासक थे वो वैश्ण अब धर्म को मानते थे लेकिन ये अन्य धर्मों को भी सपोर्ट करते थे इसका सबसे बड़ा उदाहरन यही है कि बौधों का सबसे बड़ा विध्याले जो नालंदा विश्वी द्यालय था उशका निर्मान गुप्त सास को के समय हुआ जबकि गुप्त सास खुद जो थे वो वैस्ण अव धर्म को मानते थे तो नालंदा विश्वी द्यालय का निर्मान जो है वो कुमार गुप्त के समय हुआ ये एक महत्पून है दूसरा हुन, हुन भी एक मध्येशिया की अकरामक जन जाती थी जो बार-बार सीमा परांथ शेतरों में आकरमन करकर के लूट पाट मचाती थी जिसे गुप्त और गुप्त सहसनकाल के लोग काफी पड़ेशान थे तो उनसे निपटने के लिए क्या परियास हुए थे उनसे प्रश्ण बनता है तो सबसे पहला प्रश्ण बनता है कि किस गुप्त सासक के समय पहली बार जो हुनों ने आकरमन किया था तो हुनों का पहला आक्रमन जो है वो कुमार गुप्त के समय शुरू हुआ था और कुमार गुप्त का पुतर था असकंद गुप्त तो कुमार गुप्त ने असकंद गुप्त को जो है वो इस्पेसली भेजा था हुनों को पराजित करने के लिए तो यहां से दो प्रस्ण बन और असकंद गुप्त ने जो है वह हुनों को पराजित किया था तो यहां से भी आपको प्रशन बनते हैं तो ये निश्चित रूप से ध्यान रखेंगे और ये कई PCS एक्जाम में भी कुष्चन बनाए गया है असकंद गुप्त पर आते हैं तो असकंद गुप्त से मुख्य रूप से यही प्रशन बनता है कि हुनों को किस ने पराजित किया था तो असकंद गुप्त को ने पराजित किया था और एक बनता है सुदर्शन जील का पुनर उधार किस ने किया था सुदर्सन जील के संबन में पिछले वीडियो में मैंने बताया था कि चंद गुप्त मौरे ने एक जील का निर्मान जो है गिरनार प्रवत पकराया था सुदर्सन जील का जिसे बाद में चल करके सको के सासक रुद्रदामन ने जिर्नोधार करवाया था और रुदर्दामन के जिर्णोधार के बाद पुना हुआ जील जो है वो छित विछित होने लगा तो फिर से जो है असकंद गुप्त ने जाकरके जो है उसको पुनरुधार कराया फिर से उसको फiamente कराया और किसानों के लिए वहां से सिचाई की विवस्था कराई थी तो इस प्रकार से ये थे महत्पून सासक, प्रारंभिक महत्पून सासक, जिनके नित्रित तुमें धीरे-धीरे गुप्त समराज मजबूत होता गया और विस्तित होता गया असकंद गुप्त का सासन काल 455 से ले करके 467 यानि 467 इस भी था ये 467 इस भी वह काल था जिसके बाद मजबूत सासको का दौर समाप्त हो जाता है इसके बाद छोटे-छोटे सासक उभर करके सामने आते हैं जिसके समय गुप्तों की प्रतिष्ठा धीरे-धीरे कम होने लगती है और गुप्त वंस पतन की और अगरसर हो जाता है और जैसे आपको एक भानुगुप्त, भानुगुप्त एक सासक हुए जिनके 510 इस्वी के एरन अभिलेख से पहली बार किसी के सती होने का प्रमान मिलता है और यह कई इकजाम का महत्फूरण प्रश्द बना है तो यहां से एक प्रश्द बनता है कि एरन अभिलेख किसके समय तो बन पर अए निर्मित हुआ था तो भानु गुप्त, भानु गुपत कौन था तो गुप्त सासक था और 510 इसवी में यहाँ पर जो एरन अविलेक में किसी भी महीला के प瞧़ी बार सती होने का अविलेक यह प्रमान वो मिलता है और लास्ट जो है वो है विस्नु गुप्त को संभबता यह गुप्त वंस का अंतिम सासक था जो लगभग 550 इस्वी में इसकी मिर्ति हो जाती है और उसके बाद यह गुप्त सासन जो है वो समाप्त हो जाता है तो आज के वीडियो में मुख्य रूप से हम लोगो को देखा अगले वीडियो में हम लोग मुख्य रूप से देखेंगे कि गुप्त प्रशाशन की नीव कैसे पड़ी गुप्त समाज गुप्त अर्थवस्था और गुप्त काल की कला विवस्था का कैसे विकास हुआ और क्यों गुप्त काल को श्वर्ण्यूग कहा जाता है क्या उसे श्वर्ण्यूग कहनास तही है या नहीं ये हम लोग अगले वीडियो पार्ट टू में देखेंगे तो धन्यवाद इडियो टेरिया से जुरने के लिए और इतना सारा लाइक, कॉमेंट्स और सेयर करने के लिए इसके अलावा अगर आपने प्राचीन भारत के व